नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Kuch Baate Waate में स्वागत है दोस्तों। मैं तो सोची कि बच गई, लेकिन बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी दोस्तों। दोस्तों ये कहावत जो है ना दोस्तों, बड़ी ही सटीक बैठती है ईवीएम पे, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, जो कि भारत में हर एक चुनाव में इस्तेमाल की जाती है और समय-समय पर इस पे आक्रमण होते रहते हैं। और ये जो आक्रमण है ना दोस्तों, रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। और मैंने ये क्यों बोला दोस्तों कि बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, है ना दोस्तों। क्या हुआ कि जब ये इलेक्शन खत्म हुए थे और जब ये एग्जिट पोल आया था ना दोस्तों, तो पूरा का पूरा विपक्ष, कांग्रेस, उनका जो इकोसिस्टम है, सब एकदम ईवीएम के ऊपर टूट पड़े दोस्तों, है ना। और ऐसा लगा शायद से कि भाई ईवीएम को तो बंद ही कर दिया जाएगा, मतलब इतना ज़्यादा प्रेशर बनाया गया। ठीक है, रिजल्ट आ गए और रिजल्ट जो आए तो उसमें बीजेपी को उसकी जो परफॉर्मेंस थी दोस्तों, बड़ी ही घट कर परफॉर्मेंस आई। वो कहाँ बीजेपी अकेले 370 लाना चाहती थी और एनडीए का जो ग्राफ है उसको 400 पार का नारा दिया गया था। तो भाई बीजेपी 240 पे आ गई और एनडीए जो है 293 पे आ गई। तो वाह, बल्ले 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 बल्ले, मोदी जी को, मोदी को हरा दिया हमने, हमारी जीत हुई, हमारी एकता की जीत हुई, ये सारी चीजें चल रही, चलने लगी। ईवीएम कौन है, ईवीएम में खराबी है, कोई नहीं, किसी को नहीं पता, कोई भी नहीं, कोई ईवीएम पे दोष नहीं मर रहा है दोस्तों। तो इसके बाद क्या हुआ, ईवीएम ने राहत की सांस ली, हाँ बच गई, किसी ने कुछ भी नहीं बोला मेरे बारे में, बच गई मैं, ठीक है। लेकिन कहावत है ना भाई, बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, बकरीद आएगा तो कटेगी, है ना। तो इस बार आक्रमण आया ऐसी जगह से जहां पे कि किसी को कोई भी आ, कोई लग नहीं रहा था कि किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा कि ऐसी जगह से आक्रमण आएगा, और वो आक्रमण आया एलोन मस्क से। दोस्तों वो कहते हैं कि we should close, shut down all these EVMs. Basically वो एक ब्राज़ील से रिलेटेड केस के बारे में बात कर रहे थे और उन्होंने बोला कि ईवीएम जो है इनमें इन्हें हैक किया जा सकता है या फिर उसकी प्रोबेबिलिटी है, और प्रोबेबिलिटी है तो हमें इसको बंद कर देना चाहिए।
तो ये जो ईवीएम के ऊपर उन्होंने जो कमेंट दिया ना, ब्राज़ील में क्या रिएक्शन है, चाहे दुनिया कहीं किसी भी जगह पे जहाँ पे ईवीएम्स यूज़ की जाती हैं, वहाँ पे क्या रिएक्शन है, उससे किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन भारत में जो है ना दोस्तों, वो पूरा का पूरा ज्वालामुखी फूट पड़ा। और जो विपक्ष और जो पूरा इकोसिस्टम है, ठीक है, जो ईवीएम को भूल गया था, अचानक से उसे याद आया, अरे यार ये क्या हुआ, हम तो ईवीएम को ही भूल गए। और इस बार जो आया आक्रमण आया था ईवीएम पे, वो आया था एलोन मस्क से। तो भाई एलोन मस्क बड़ा नाम है दुनिया में, है ना। अगर वो भी देखा जाए तो टॉप ट्वेंटी बड़े बड़े ऐसे लोगों में जिसकी जो कि इतने ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल, टॉप ट्वेंटी का मैं टॉप फाइव बोलूँगा, है ना, वैसे व्यक्ति के यहाँ से आया इस बार। तो पूरा का पूरा सिस्टम फुल्ली चार्ज्ड अप हो गया। लेकिन एलोन मस्क का जो चैट जीपीटी है ना दोस्तों, वो बड़ा मस्त है। किसी ने पूछा कि क्या भाई भारत की ईवीएम्स को हैक किया जा सकता है क्या? तो भाई वो चैट जीपीटी बोलता है नो, इसको हैक नहीं किया जा सकता है क्योंकि ये स्टैंड अलोन सिस्टम्स हैं, एक दूसरे से बातचीत नहीं कर सकते हैं, तो उसमें एआई का कोई यूज़ नहीं है। तो वो हो गया। जब एआई है नहीं या फिर एक सिस्टम दूसरे सिस्टम से बात नहीं कर सकता है, तो कैसे उसको आप हैक करेंगे? और उसके बाद ये है कि अगर आप उसको उससे छेड़छाड़ करने की कोशिश करेंगे तो प्रोटेक्टिव मोड या फिर सिक्योर मोड में चला जाता है, जिसको कि फिर आपको दोबारा से रीसेट या फिर उस टाइप से कुछ ना कुछ अलग करना। तो यानी कि बेसिकली कहने का माने एक तरह से कैलकुलेटर है, आप कैलकुलेटर को कैसे हैक करेंगे, है ना। वो तो एक दूसरे कैलकुलेटर से ना तो कोई सेम उस, उसी कॉन्सेप्ट है। हमारी जो भारत की ईवीएम्स बनी है वो भी उसी कॉन्सेप्ट पे है। तो अभी जो नया जो आक्रमण है ना दोस्तों, है ना, कांग्रेस समाजवादी पार्टी बोल रही है कि भाई बीजेपी को इतना प्यार क्यों है ईवीएम से। तो दोस्तों ईवीएम से प्यार जो है ना बीजेपी को है या नहीं है, लेकिन भारतीय भारतीय के लोग जो है ना, उन्होंने बैलेट पेपर से जब मतदान होता था दोस्तों ना, वो वाला समय देखा है किस तरह से कम्युनिस्ट पार्टी या फिर जो भी पार्टी सत्ता में होती थी, वो कितने कुशलतापूर्वक से क्या बोलते हैं, बूथ लूट लिए जाते थे, बूथ के बूथ फर्जी मतदान हुआ करते थे, है ना। तो अभी तो है कि भाई सिस्टम ईवीएम में टाइम दिया हुआ है इस टाइम पे, और जैसे ही टाइम होगा तो बंद हो जाएगी अपनी। लेकिन जब बैलेट पेपर हुआ करते थे उसमें तो होता नहीं था ऐसा कुछ, तो बूथ के बूथ लूट लिए जाते थे। एक बार मैंने भी ऐसा देखा था, आ, मुझे याद है मैं छोटा था उस समय, करीब आ, तो उस समय चंद्रशेखर जी प्रधानमंत्री हुआ करते थे और उसके बाद इलेक्शन हुए थे। तो लोगों ने भाई वोटिंग हो रही थी, तो क्या हुआ कि भाई लोगों को ये था कि भाई हमें चंद्रशेखर जी को बलिया से जिताना ही जिताना है किसी भी कीमत पर, है ना। तो भाई जितने वोट, तो उसमें क्या वो लोगों ने क्या किया भाई जितने भी वोट बच गए उन्होंने लिया और चंद्रशेखर जी के नाम पे ठप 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 मार के बूथ में भर दिया उसमें। तो ये एक जो है, जो <laughs> है दोस्तों, ये मैंने एक खुद देखा है, छोटा सा, उतनी समझ नहीं थी, लेकिन हाँ ये पता था कि हाँ भाई, और जो लोग लोग थे उनकी बातों से इतना पता चल गया कि भाई जो है वोट जो बचे हुए थे सब चंद्रशेखर जी के नाम पर डाल दिए गए थे। तो ये एक उदाहरण जो मैंने देखा है, ठीक है दोस्तों। तो ऐसा जो है ईवीएम के साथ चांसेस अभी तक है नहीं, और हमारा भारत का जो इलेक्शन कमीशन है वो समय-समय पर लोगों को बुलाता है कि भाई आइए आप हैक कीजिए हमारे सिस्टम्स को और बताइए कि हम इसको और इसको कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। तो अभी तक कोई जितने भी लोग गए हैं वो इसमें असफल रहे हैं। तो एलोन मस्क जी हैं, उनको भी चाहिए कि भाई वो भी आए अपने, वो तो बहुत ही बड़े इन्वेंटर हैं और बड़े एंटरप्रेन्योर ये सब हैं, तो वो भी आए भाई, ट्राई करें उसको हैक करने का, और अगर लगता है कि इस टाइप से हैक हो सकता है तो बताए, तो वो जो लूप होल है, अगर ऐसा कोई लूप होल है तो उसको बंद किया जा सके। तो दोस्तों बोलूँगा कि मैं तो यही बोलूँगा कि भाई जिसको कोई शक सुविधा मतलब जो भी है आपको, आप जाइए, इलेक्शन कमीशन आपको मशीन दे देगा, आप उसको हैक करने का ट्राई कीजिए, कैसे करते हैं देखिए। तो मैं तो यही मानता हूँ दोस्तों कि ये जो ईवीएम पे अटैक है ना दोस्तों, ये चलता रहेगा और ये इकोसिस्टम का एक नैरेटिव है, ये चलता रहेगा, ये रुकने वाला नहीं है। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं, धन्यवाद दोस्तों।